हेलो गाइस, तो चलिए इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेते हैं AIK Pipes And Polymers Limited के आईपीओ के बारे में। तो वीडियो बहुत ही शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को एंड तक वॉच करें। बेसिकली कंपनी 2017 में फॉर्म हुई है, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, 2000 अभी सिर्फ जो है हमें छः साल देखने को मिल चुके हैं। कंपनी मैन्युफैक्चर करती है pipes, H D E P fittings, M D E P pipes and P P R pipes for the water distribution, gas transmission, sewerage system and telecommunication sector के लिए। बेसिकली कंपनी के तीन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि एक है जयपुर में, राजस्थान में, और जो है ये लीज बेसिस पे भी अभी दे रहे हैं। कंपनी की और भी डिटेल्स अगर आपको जाननी है तो यहाँ पे अबाउट कंपनी में भी आप रीड कर सकते हो, और यहाँ पे जो है कंपनी रिपोर्ट भी दी है, यहाँ से आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिया है, डाउनलोड करके आप रीड कर सकते हैं। तो AngleOne के वेब वर्जन में हमने लॉगिन कर लिया है। होम में आने के बाद में आईपीओ यहाँ पे दिखाई देंगे, आईपीओ पे आने के बाद में ओपन एंड अपकमिंग आईपीओ की लिस्ट दिखाई देगी। यहाँ पे हमें आप जो है हमारा आईपीओ दिखाई दे रहा है AIK Pipes And Polymers Limited का, उस पर हम क्लिक करेंगे। देखिए दोस्तों, और भी कुछ डिटेल जान लेते हैं, जैसे कि इसका जो है आईपीओ डेट यहाँ पे ऑफर स्टार्ट होने वाला है 26 दिसंबर को सुबह 10 बजे, और यहाँ पे फेस वैल्यू जो है हमें देखने को मिल रही है दस रुपये पर शेयर की रहेगी। प्राइस जो है हम यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं, प्राइस रेंज जो है 89 का रहने वाला है। एक लॉट में हमें यहाँ पे 1600 शेयर्स देखने को मिलने वाले हैं, और अगर से हम टोटल इशू साइज की बात करेंगे तो 15.02 सीआर का यहाँ पे हमें इशू साइज देखने को मिल रहा है। आईपीओ क्लोजिंग डेट की बात करेंगे तो ऑफर एंड होने वाला है 28 दिसंबर को, यानी कि थर्सडे के दिन आप शाम में पाँच बजे तक इसको अप्लाई कर सकते हैं। अलॉटमेंट हमें इसमें देखने को मिलने वाली है 29 दिसंबर यानी कि फ्राइडे को, और इनिशियल रिफंड जो हमें देखने को मिलेंगे 1 जनवरी को। बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होता है जिसको अगर आईपीओ अलॉट नहीं होता है तो हमें रिफंड कब मिलेगा, तो यहाँ पे इस आईपीओ में हमें 1 जनवरी को जो है यानी कि मंडे को हमें यहाँ पे रिफंड इसमें मिलने वाला है। लिस्टिंग डेट की बात करेंगे तो 2 जनवरी इसका लिस्टिंग डेट होने वाला है। और भी अगर डील्स की बात करेंगे तो असेट्स इनके जो है year by year, quarter by quarter जो है हमें बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। रेवेन्यू में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी जो है हमें बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। नेटवर्थ भी जो है इनकी बढ़ते हुए दिखाई दे रही है, जो कि काफी अच्छा बात है। फिलहाल में अगर ग्रे मार्केट प्रीमियम भी अगर हम देखते हैं तो फिलहाल में कोई डेटा हमें यहाँ पे अपडेट होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है, तो उस पॉइंट को हम स्किप कर लेते हैं। तो बहुत सारी डिटेल्स मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं, तो अप्लाई करना है या नहीं करना है ये आपका खुद का ओपिनियन रहेगा। तो सिंपली अगर आप अप्लाई करना ही चाहते हैं तो अप्लाई now का यहाँ पे ऑप्शन दिया है। अप्लाई now पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस हमारे सामने शो करेगा। नंबर ऑफ लॉट्स यहाँ पे एंटर करना है, जैसे कि मान लीजिए हमें एक ही लॉट चाहिए तो हम यहाँ पे वन लॉट एंटर करेंगे। मैक्सिमम तीन लॉट के लिए हम अप्लाई कर सकते हैं।
प्राइस यहाँ पे आप मॉडिफाई नहीं कर पाओगे क्योंकि 89 यहाँ पे फिक्स प्राइस है। और यहाँ पे नीचे एंटर यूपीआई आईडी डालना है, जो भी हमारा AngleOne के साथ demat account के साथ में जो भी बैंक अकाउंट लिंक रहेगा उसका ही यूपीआई आईडी एंटर करने के बाद पेमेंट सक्सेसफुल हो जाने के बाद सिंपली यहाँ पे अप्लाई फॉर आईपीओ पे क्लिक करना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे हमारा जो है आईपीओ के लिए सक्सेसफुली अप्लाई हो जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही ईजी प्रोसेस है। AngleOne के इस फीचर को यूज़ करके आप कोई भी आईपीओ को बहुत ईजी तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। अभी तक आपने कोई भी आईपीओ को अप्लाई नहीं किया है तो AngleOne के इस फीचर को यूज़ करके कर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो जो है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी आईपीओ में एंट्री का प्लान कर रहे हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री का प्लान करें। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।